Hi friends, welcome back. आज मैं बात करूंगा इजी ट्रिप प्लानर का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीज़न है कि आपको ये समझाना कि अगर आप बिजनेस को ठीक से समझते हो, अगर आप टेक्निकल पे अपनी पकड़ रखते हो, तो आप कभी भी ऐसे स्टॉक में नहीं फंसोगे जहां पे कोई भी वैल्यूएशन नहीं है। आप ऐसे स्टॉक से दूर रहोगे और स्टॉक मार्केट में अपने कैपिटल को सेफ रखोगे। एक डिस्क्लेमर है, ये कहीं से भी बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। मेरा पर्पस आपको सिर्फ टेक्निकल को बताना है ताकि आप अपने कैपिटल को सेफ रख सको। स्टॉक मार्केट में पैसे कमाने से ज़्यादा अपने कैपिटल को बचाना है। तो इस वीडियो में आप यही सीखेंगे। अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे easy trip planner value investing with Manish, तो तीन वीडियो आपको निकल कर आएंगे। ये जो तीनों वीडियो है मैंने एक साल पहले बनाया था। इस तीनों वीडियो में मैंने यही बताया था कि यहाँ पे जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी हाई है और ऐसे स्टॉक को मैं कभी भी बाई नहीं करूँगा। तो अगर आपने इन तीनों वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर देख लेना। वैल्यूएशन को कैसे देखते हैं, ये जो कंसेप्ट है आपका क्लियर हो जाएगा। इस स्टॉक को जब मैंने डिस्कस किया था उस समय इसका प्राइस फोर्टी थ्री रुपीज़ था और आज ये जो स्टॉक है थर्टी फोर रुपीज़ के ऊपर है। यहाँ पे जब ये जो स्टॉक था यहाँ पे तेज़ी आ रही थी, जब मैंने इस वीडियो को बनाया था तो बहुत सारे लोग ये बोल रहे थे कि स्टॉक ऊपर जाएगा, स्टॉक काफ़ी अच्छा है, लेकिन हमें सुनकर बाय नहीं करना है। इसीलिए मैं आपको बार-बार बोलता हूँ कि इस स्टॉक मार्केट में आपका अगर कोई फ्रेंड है तो आपका नॉलेज, तो अपने स्किल को शार्प करने पे आपको फोकस करना है। किसी की सुनने से आपका पैसा कभी भी नहीं बनेगा। ओके, तो यहाँ पे आप समझने की कोशिश करते हैं कि इस स्टॉक में फर्दर क्या हो सकता है। देखो, मैं कभी भी न्यूज़ के बेस पे किसी भी स्टॉक को बाय या सेल नहीं करता। अगर आपको न्यूज़ देखना है तो यहाँ पे ये न्यूज़ निकल कर आई है, इजी ट्रिप प्लानर का ट्वेंटी परसेंट नीचे गिरा है, उसका क्या रीज़न है आप यहाँ पे जाकर पढ़ लेना। लेकिन न्यूज़ आने के बाद क्या हो सकता है, एक कहावत है कि अब पछताए बहुत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, यानी जब तक न्यूज़ आती है तब तक स्टॉक या तो काफ़ी ऊपर चला जाता है या फिर जब तक न्यूज़ आती है तब तक स्टॉक काफ़ी नीचे आ जाता है। तो आपको क्या करना है, आपको हमेशा चार्ट पैटर्न को फॉलो करना है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है मैं एक बार आपको दिखा दूँ। ओके, तो अब ये जो स्टॉक है फर्दर नीचे आ, कितना जा सकता है, इस चीज़ को समझने के लिए आ, मैंने ओपन किया है डेली टाइम फ्रेम का चार्ट पैटर्न। स्विंग ट्रेडिंग के लिए मैं डेली टाइम फ्रेम का हमेशा यूज़ करता हूँ। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ये जो स्टॉक है एक पैटर्न बना रहा है, उसको बोलते हैं इन्वर्टेड कप विथ हैंडल। ये जो है एक बेयरिश चार्ट पैटर्न है जो कैसे बनता है अगर आप देखोगे तो यहाँ से बना कप, यहाँ से ये बना हैंडल और यहाँ से एक और हैंडल, यहाँ पे मल्टीपल हैंडल्स बने हुए हैं। कप विथ हैंडल का ये अपोजिट है। कप विथ हैंडल जहाँ पे बुलिश चार्ट पैटर्न होता है इन्वर्टेड कप विथ हैंडल एक बेयरिश चार्ट पैटर्न होता है और इसमें क्या होता है कि जैसे ही ये लाइन जहाँ पे स्टॉक बार बार सपोर्ट ले रहा है ब्रेक डाउन होता है, तो इसका मतलब ये है कि स्टॉक काफ़ी नीचे जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आज एक अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ यहाँ पे जो स्टॉक है काफ़ी नीचे आया। ओके, तो यहाँ पे एक और चार्ट पैटर्न बन रहा है, उसको भी देख लेते हैं। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो चार्ट पैटर्न बन रहा है उसको बोलते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल। ये कैसे काम करता है आप देख लो। इसमें क्या है कि मैंने सपोर्ट को यहाँ पे मार्क किया, अब आपको जो रेसिस्टेंस है उसको लेकर एक लाइन को ऐसे ड्रॉ करना है। ओके, अब यहाँ पे जो ये जो पैटर्न फॉर्म हो रहा है आपको देखो कैसे फॉर्म हो रहा है। यहाँ पे स्टॉक नीचे आया, बाउंस बैक हुआ, फिर से यहाँ पे नीचे आया, फिर से बाउंस बैक हुआ, फिर से नीचे आया। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो हमेशा हावी हो जा रहे हैं, क्योंकि जब भी स्टॉक हाई बना रहा है तो प्रीवियस हाई से जो दूसरा हाई बन रहा है वो नीचे बन रहा है, यानी जो यहाँ पे स्टेयरिंग है, ड्राइविंग है, वो बियर्स के हाथ में ज़्यादा है। और आज ये ब्रेक डाउन भी हो गया, यानी अब स्टॉक में और भी गिरावट हो सकती है। अब सवाल आता है कि मनीष भाई अगर गिरावट होती है तो और फर्दर कितना नीचे जा सकता है? तो अगर हम देखें तो यहाँ पे जो इसका इम्पोर्टेंट सपोर्ट है यहाँ पे है ट्वेंटी नाइन रुपीज़, यहाँ पे इस स्टॉक जो है एक फर्दर सपोर्ट ले सकता है। और अभी स्टॉक कितने पे है? आ, अभी अगर देखोगे तो ये थर्टी फोर रुपीज़ पे है, यानी जो सपोर्ट है यहाँ से कितना नीचे है अभी भी, तो यहाँ से ये लगभग टेन परसेंट अभी भी नीचे है। तो फिलहाल मैं ऐसे स्टॉक में अगर मुझे बाय करना हो तो मैं बाय नहीं करूँगा, क्योंकि बाय करने के लिए और भी बहुत सारे अच्छे से स्टॉक हैं जिनको मैं बाय करूँगा। जो वैल्यूएशन को देखने का तरीका है वो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बताया था, इन तीनों वीडियो में समझाया था। मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको अगर ट्रेडिंग करनी है तो क्वालिटी स्टॉक में ट्रेडिंग करनी है। ऐसे स्टॉक में जहाँ पे अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो खुद ब खुद यहाँ पे कहानी बताया जा रहा है। प्रमोटर जो है अपनी होल्डिंग को यहाँ पे लगातार घटाते जा रहे हैं। ओके, उसके अलावा यहाँ पे एफ I I और डी I के पास नाम मात्र की होल्डिंग है और पब्लिक के पास अगर देखोगे तो सितंबर 21 के बाद से यहाँ पे होल्डिंग बढ़ी है। तो पब्लिक के पास होल्डिंग बढ़ी है, प्रमोटर अपनी होल्डिंग घटा रहे हैं और एफ I I D I के पास यहाँ पे होल्डिंग नहीं है। यही रीज़न था कि मैं इस स्टॉक से अब तक दूर था। ओके, अब एक सवाल आएगा कि मनीष भाई क्या स्टॉक ख़राब है क्या? देखो, स्टॉक अच्छा या बुरा नहीं होता, वो खरीदने का जो टाइमिंग है वो अच्छा या बुरा होता है। बट एज ऑफ नाउ मुझे ऐसे स्टॉक बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अब अगेन मैं इतनी सारी बातें बोल रहा हूँ तो ये मेरा अपना ओपिनियन है, आप कोई भी डिसीजन अपने विवेक से लेंगे, अपने रिस्क पे लेंगे। यहाँ पे तो सिर्फ आपको पैटर्न सीखना है और यहाँ पे सिर्फ ये सीखना है कि किस तरीके से अच्छे स्टॉक को सही जगह पर खरीदना है और कैसे स्टॉक से हमें दूर रहना है। Thank you so much.